दोस्तों अगर आप लोग Trust wallet यूज कर रहे हैं तो यहाँ पे कई सारे परेशानी होता है आज के डेट में कि वॉलेट हैक हो जाता है। सेकेंड दोस्तों अपना फर्सेस की भूल जाते हैं तो रिकवर करना मुश्किल हो जाता है। अगर हम लॉन्ग टर्म होल्डिंग करके रखे हैं और फर्सेस की भूल गए, अपना सीक्रेट भी भूल गए, तब तो दोस्तों मेरा सारा फंड लॉस्ट हो जाता है। इन केस हम गलत ट्रांजैक्शन कर दें, इन केस मेरा वॉलेट हैक हो, रिकवर आप मिनटों में कर सकते हैं। Because दोस्तों Trust wallet के माध्यम से एक नया फीचर्स इंट्रोड्यूस किया गया है, स्विफ्ट वॉलेट। दोस्तों आज की वीडियो हम लोग Trust wallet के नए फीचर्स की खासियत के बारे में जानेंगे, इसे किस तरह से यूज करेंगे, इससे क्या क्या बेनिफिट आपको होने वाला है, तो सारा कुछ दोस्तों कंप्लीट गाइड करूंगा इस वीडियो में। आप लोग को जरा सा वीडियो हेल्पफुल लगे लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो मेक श्योर कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लिए होंगे, नहीं किए हैं तो आप सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन आइकन में क्लिक कर ले, ताकि आने वाले टाइम में हर एक क्रिप्टो रिगार्डिंग वीडियो आप लोग को देखने को मिले। नमस्कार दोस्तों, मैं रवि रंजन स्वागत करता हूं आप लोगों को Crypto currency की दुनिया में। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पे जो इंट्रोड्यूस किया है स्विफ्ट वॉलेट, देखिए यहाँ पे आपको करना क्या है, सबसे फर्स्ट कि आपको अपना Trust wallet को अपडेट करना है। अपडेट करने के बाद दोस्तों जैसे आप क्रिएट वॉलेट पे जाते हैं तो वहीं पे आपको एक स्विफ्ट वॉलेट का ऑप्शन शो कर रहा होगा के रूप में, तो जस्ट आपको उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने दोस्तों यहाँ पे सारे सेटिंग्स को क्लिक कर देना है, ओके करना, I lost access my wallet address उस पर क्लिक करना है एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना, गोट it continue. अब यहाँ पे वॉलेट नेम डालना है, जो भी आप नाम डालना चाहते हो कंटिन्यू डाल के आप कंटिन्यू करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे फाइनली आपका ये वॉलेट क्रिएट हो जाएगा स्विफ्ट वॉलेट। इससे बेनिफिट क्या होने वाला है दोस्तों, देखिए यहाँ पे सबसे पहले pay gas using 200 plus token, मतलब आप गैस फीस 200 प्लस टोकन से आप पे कर सकते हैं। सेकंड दोस्तों ट्रांजैक्शन आप फी सेकंड में कर सकते हैं, बिल्कुल इजी तरीके से क्विकली आप कर सकते हैं। थर्ड जो इसमें बेनिफिट होने वाला है दोस्तों कि रिकवरी विथ फेस आईडी और फिंगरप्रिंट, आप रिकवर करवा सकते हैं फेस आईडी और फिंगरप्रिंट के माध्यम से इजी तरीके से। एंड फोर्थ जो फीचर्स आपको मिलने वाला है जो कमिंग सुन आ रहा है, रिकवर विथ ए गार्जियन। दोस्तों यहाँ पे भी टोटल सेवन ब्लॉकचेन सपोर्ट कर रहा है, जहां पे सबसे फर्स्ट नंबर बीएनबी है, पॉलीगॉन है, अवलांच है, आर्बिट्रम है, ऑप्टिमस है, बेस है एंड ओपीबीएनबी है। इस तरह से seven blockchain right now support कर रहा है। तो ये सारे फीचर्स आपको इस स्विफ्ट वॉलेट्स में देखने को मिलेगा। सो अगर आप लोग Trust wallet यूज करते हैं तो आप मेक श्योर कि आप इस फीचर्स को जरूर यूज करें, because दोस्तों अगर आपका लॉन्ग टर्म होल्डिंग्स है तो आपको बहुत हेल्प करेगा। देखिए दोस्तों इसमें हेल्प किस तरह से करता है, किस तरह से आपका फंड रिकवर होगा, किस तरह से आपका वॉलेट हैक होने से बचेगा और अगर हैक हो गया किस तरह से रिकवर करवाएंगे, और इन केस अगर आप अपना फर्सेस की भूल गए तो किस तरह से रिकवर करेंगे। तो देखिए स्विफ्ट वॉलेट का जो खासियत है कि नॉर्मल वॉलेट में क्या होता है कि आप अकाउंट्स क्रिएट करते हैं Trust wallet में, तो वहां पे आपको 12 अंक का फर्सेस की मिलता है, मतलब आपको 12 बॉक्स मिलेगा, कुछ लेटर रहता है सब में आपको डालना पड़ता है, तब जाके आप उसे लॉगिन कर सकते हैं, मतलब ओपन कर सकते हैं। कभी भी आपको किसी अदर फोन में अपना अकाउंट्स को ओपन करना है, फिर अपना फोन को फॉरवर्ड मार दिया, फिर न्यू फोन में, मतलब कहीं भी आपको ओपन करना है, 12 बॉक्सेस मिलता है फर्सेस की के रूप में, वो आपको डालना पड़ेगा। बट दोस्तों अगर स्विफ्ट वॉलेट क्रिएट करके रखते हैं तो यहाँ पे ना ही आपको फर्सेस की आवश्यकता है, ना ही आपको पासवर्ड की आवश्यकता है, because दोस्तों आपके सारे बैकअप आई क्लाउड में फिर गूगल क्लाउड में स्टोर करके रखता है। इन केस अगर आप भूल गए तो आप वहां से स्टोर करके आप अपना बैकअप कर सकते हैं, अपना फंड को रिकवर कर सकते हैं। इन केस दोस्तों आपका वॉलेट कोई हैक करने के लिए सोच रहा है, फिंगरप्रिंट और फेस आईडी के माध्यम से ही एक्सेस कर पाएंगे। इसलिए दोस्तों यहाँ पे हैकर भी आपके वॉलेट्स हैक नहीं कर सकता है, because दोस्तों जब तक आपके द्वारा परमिशन नहीं होगा कोई इसे एक्सेस नहीं कर सकता। इन केस दोस्तों हैक हो चुका है या फिर आप फंड गलती से ट्रांजैक्शन कर दिए किसी अदर पे, तो आप यहां से इस स्विफ्ट वॉलेट के माध्यम से रिकवर करवा सकते हैं। तो ये सब खासियत है दोस्तों ये Trust wallet का नए अपडेट, नए फीचर्स का। अगर आप लोग को अपडेट पसंद आया हो, फीचर्स पसंद आया हो, प्लीज कमेंट कीजिएगा क्या क्या इंप्रूवमेंट होना चाहिए। और अगर आप लोग को हेल्पफुल लगा हो वीडियो तो like, comment, share and subscribe. मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय भारत।